हेलो बच्चा पार्टी, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल एंड केम छो। Welcome to the class of SSP, the finest and the easiest way to learn the concept the channel where you can feel the physics and then you realize that you are an ishq of the subject. So बच्चा पार्टी, आज का जो टॉपिक है आपने थंबनेल से देखा ही कि अब हमारे बाकी के बचे हुए दो महीने में physics में क्या किया जाए, ऐसी कौन सी टेक्निक अपनाई जाए कि हम आग लगा दें पेपर में। मतलब वैसा वाला आग नहीं, इन रियलिटी हम पेपर के अंदर जोरदार जोरदार मार्क्स लेकर के आए। टारगेट तो यही है हम सभी का, हम भी यही चाहते हैं, आप भी यही चाहते हैं। और इस चैनल पे लगातार इसको किया जा रहा है इस टेक्निक से, that is चाणक्य नीति। As you all know कि चाणक्य नीति सीरीज के अंदर लगातार एक दिन के बाद एक वीडियोस आ रहे हैं और हमारा टारगेट है कि पूरा का पूरा सिलेबस आपको रिवीजन कराया जाए, ठीक है। लेकिन जब मैंने आज के दो दिन, नहीं, दो वीडियोस लेक्चर्स के पहले जो हमारी एपिसोड आ रही थी उसके बीच में मैंने एक चाणक्य टाइम टेबल करके एक वीडियो डाला था। आप में से बहुत लोगों ने देखा होगा, जिन्होंने नहीं देखा वो बस प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं, जिसके अंदर मैंने इसकी चर्चा की थी, right, that is R D six S. R का मतलब रूटीन था, डी सिक्स मतलब डेली सिक्स आवर्स था और एस का मतलब क्या था, सोर्स ऑफ द स्टडी। बहुत सारे बच्चों का पॉजिटिव रिस्पॉन्स आया, बट वहीं पर उस पॉजिटिव रिस्पॉन्स में ही मुझे आप लोगों की तरफ से एक ऐसा कॉमन प्रश्न मिला है, तो मुझे लगा कि उस प्रश्न का उत्तर देने के लिए मुझे ये वीडियो बनाना ही चाहिए। प्रश्न बड़ा सिंपल सा था, बट सोचने पर मजबूर कर दिया, एंड दैट वॉज कि सर हमें डेरिवेशन याद नहीं रहते हैं और अभी तक मैंने प्रिपरेशन किया नहीं है, तो सर अगर मैं आज से स्टार्ट करूं तो क्या मैं पूरा अच्छे से कर सकता हूं और मैं अच्छे मार्क्स ला सकता हूं? तो डेफिनेटली बच्चा आप बहुत अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। अभी तक अगर आपकी प्रिपरेशन कुछ भी नहीं थी, जीरो प्रिपरेशन थी, बट अगर आपने अपने मन में आत्मविश्वास भर लिया और अगर आपने ये सोच लिया कि नहीं मुझे ये चीज़ करनी ही है, कुछ भी हो जाए मुझे ये चीज़ करनी है, अगर आपने ऐसा दृढ़ संकल्प ले लिया और ठान लिया तो दुनिया की कोई भी ताकत नहीं है जो आपको अच्छे मार्क्स लाने से रोक सके। तो इस वीडियो को ध्यान से पूरा लास्ट तक देखिए, ये दोनों के लिए हेल्पफुल होगा। जो बच्चे ऑलरेडी बहुत सारा प्रिपेयर कर चुके हैं, लास्ट लास्ट में उन्हें थोड़ी सी गाइडेंस की जरूरत है, और बाबा SSP यही करते हैं कि हमेशा अपने बच्चों को गाइड करते रहेंगे, करते रहेंगे, करते रहेंगे, ताकि बाबा और बाबा के जो शिष्य हैं वो सब मिलकर के भौकाल मचाएं। ऑल राइट बच्चा party, so let's start the class. But before I start my class, छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आप लोगों ने वो सुंदर सा रेड वाला बटन नहीं दबाया है तो प्लीज उसे दबा दीजिए, एंड साथ ही साथ don't forget to press the bell icon to be updated by the latest video lectures from this important and jabardast and jordar revision series of Chanakya Niti for the board examination. बच्चा पार्टी, ये जो क्वेश्चन है कि डेरिवेशन हमें याद नहीं रहते और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन से हैं, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन से हैं उसका सॉल्यूशन तो चाणक्य नीति के अंदर ही है। मतलब जो चाणक्य नीति को फॉलो आप करते आ रहे हो, जितने भी डेरिवेशन, जितने भी टॉपिक है इंपॉर्टेंट है रिलेटेड टू board examination, वो सब चाणक्य नीति में मैं करा रहा हूं, राइट।
अब सवाल ये आता है कि हम उसे याद कैसे रखें और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट हैं, वो मैं आपको चाणक्य नीति में बता भी रहा हूँ। अब इस वीडियो लेक्चर के अंदर मैं आपको ये समझाता हूँ कि आपके पास बचे हुए 60 डेज यानी कि 60 दिन के अंदर हमें क्या करना चाहिए। आज से शुरुआत करना पड़ेगा। मेक श्योर बच्चा पार्टी, जब तक आप ठान नहीं लेते कि आपको आज से ही स्टार्ट करना है, मैं कितना भी पै पै कर लूं बट कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि यस बच्चा पार्टी, तो मैं ये कह रहा था कि ये जो मैं पै पै कर रहा हूँ, जो मैं आप लोगों के साथ संवाद कर रहा हूँ, वो तभी कारगर होगा जब आप मन में विश्वास रख करके ठानेंगे कि नहीं, मुझे आज से ही करना है। क्योंकि दुनिया की कोई भी ताकत, कोई भी बड़े से बड़ा मोटिवेटर तब तक नहीं कुछ कर सकता जब तक सुनने वाला, जैसे कि आप लोग हैं, आपके अंदर वो विश्वास नहीं जाग जाए कि नहीं मुझे सच में वाकई करना है। जब आप एक बार ठान लेंगे ना, तो फिर दुनिया की कोई भी ताकत नहीं है कि आपको पीछे कर सके। दो महीने तो बहुत बड़ा समय है। अगर आपके पास छः से सात दिन भी है और अगर आपने टारगेट बनाया कि नहीं मुझे कुछ भी करके फाड़ देना है, आग लगा देना है पेपर में, तो भी दुनिया की कोई भी ताकत आपको रोक नहीं सकती। खैर, हमारे पास तो 60 डेज से भी ज़्यादा का समय है। अगर मैं आज के हिसाब से देखूं तो हमारे पास मोर देन 75 डेज हैं। यस, अब ये 75 दिन को हम कैसे क्या करें? मैं हर चैप्टर के अंदर से बच्चा पार्टी आपको बताता हूं कि कितने सारे टॉपिक हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है और वो डेरिवेशन करने से ही आपको बेनिफिट मिलेगा। मैं आपको हर एक चैप्टर का ब्यौरा देता हूं और प्लीज आप ये हर एक चैप्टर का जो डेरिवेशन है देखने के लिए चाणक्य नीति को फॉलो करिए और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट है उसके लिए आप इस वीडियो लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो वहां पर मैंने ऑलरेडी इसका लिंक दे रखा है। लिंक पे क्लिक करोगे तैसे आपको तुरंत ही मिल जाएगा, पता चल जाएगा कि हाँ इस चैप्टर में जो सर ने सात लिखे हैं या आठ लिखे हैं वो कौन-कौन से इंपॉर्टेंट है। पहले पूरा समझते हैं चैप्टर का, फिर मैं एक और स्ट्रेटजी बताऊंगा और फिर उसे आप अप्लाई करिएगा आज से ही, तभी ये काम करना स्टार्ट कर देगा। ऑल राइट बच्चा पार्टी, तो देखिए मैं बात करूँ चैप्टर वन की, तो चैप्टर वन के अंदर ना सेवन इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, उसे आप टॉपिक का भी नाम दे सकते हैं because chapter one is all about derivation. ठीक है, सात। चैप्टर टू के अंदर इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस में भी इंपॉर्टेंट सात है, सात, ओनली सेवन। चैप्टर थ्री के अंदर भी सेवन डेरिवेशन है with topic. Moving charge and magnetism के अंदर भी सात है। Chapter five magnetism and matter के अंदर भी डेरिवेशन और टॉपिक। देखिए मैग्नेटिज्म एंड मैटर की मैं बात करूं तो मैं आपको ऐसे ही बता सकता हूं। मैग्नेटिज्म एंड मैटर के अंदर ना एकदम स्टार्टिंग के अंदर एक वीडियो आता है, एक टॉपिक आता है कि solenoid is a bar magnet, remember. फिर वो आ, हमने डाइपोल मोमेंट को रखा था मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, तो टॉर्क इज इक्वल टू आपका एम एम क्रॉस बी से हमने प्रूफ करा था, टाइम पीरियड निकाला था, राइट। ये भी चाणक्य नीति के अंदर लेटेस्ट एपिसोड में आया हुआ है। और साथ ही साथ ना इसके अंदर एक और है मैग्नेटाइजेशन एंड मैग्नेटिक इंटेंसिटी। कुछ आए या ना आए बट इस चैप्टर से मैग्नेटाइजेशन एंड मैग्नेटिक इंटेंसिटी के डेरिवेशंस पूछे जा सकते हैं। और लास्ट में वो जो हिस्टेरिसिस वाला डिपार्टमेंट है, पैरामैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक, फेरामैग्नेटिक, ये सब। उसके बाद ईएमआई, ईएमआई के अंदर भी पाँच बड़े टॉपिक, ये सारे टॉपिक मैंने इसके बोले, इसके मैं नहीं बोल रहा हूँ, मैं सब कुछ डिस्क्रिप्शन में जाइए, लिंक को ओपन करिए, वहाँ पर सब कुछ मैंने बना करके आपके लिए रखा है, आप देखिए खाली। मैं सिर्फ आपको समझा रहा हूँ कि आपके 60 डेज के अंदर, 60 डेज के अंदर क्या करना है, ठीक है। उसी तरह से चैप्टर 7 में 4 है, ई एम डब्ल्यू में तो, तो दो ही टॉपिक है, बहुत छोटा सा चैप्टर, आप चाहो तो इसको आधे घंटे में खत्म कर सकते हो। चैप्टर 9 रे ऑप्टिक्स में 12, ये सबसे इंपॉर्टेंट। चैप्टर 10 में वेव ऑप्टिक्स में 4 derivation, chapter 11 dual nature of radiation में 4 टॉपिक है, उसको आप डेरिवेशन भी बोल सकते हैं। चैप्टर 12 एटम के अंदर ओनली 2 डेरिवेशन है, ये एनर्जी वाला और एक रेडियस वाला। वहीं चैप्टर 13 की मैं बात करूं न्यूक्लियस, तो उसके अंदर आपका half life, mean life, exponential law आ जाता है। उसके बाद आपका हाँ half life, mean line, exponential, और एक और आपका टॉपिक है एज अ डेरिवेशन ही मान लीजिए उसको, जिसके अंदर हम वो I equals to N lambda निकालते हैं, minus N lambda, that is activity, ठीक है। और चैप्टर 14 माशाअल्लाह ये तो सबसे खूबसूरत और सबसे हसीन चैप्टर है physics में, इसमें कोई भी डेरिवेशन नहीं है, हालांकि पहले था बट अब जा चुका है सिलेबस से, जो कि ट्रांजिस्टर से रिलेटेड था। अब जरा आप सभी को काउंट कर लीजिए बच्चा लोग, मैं आपके सामने करता हूँ। देखिए ये हो गया आपका अट्ठाईस, ट्वेंटी एट, अट्ठाईस और तीन, सात चौक अट्ठाईस, हाँ सही है यार, ठीक है, 28। फिर उसके बाद ये 3 आपके कितने हो गए, 31, 31 और 5, 36 और 40, 42, 42 और 10, 52 और 54, 54 और 58, 58 प्लस 4, 62, 62 प्लस 2 कितना हो गया, अ, 64, 64 और 4 आपके कितने हो गए, 68। सेमीकंडक्टर में थियरी है। अब अगर मैं 68 यहाँ लिखा हूँ, ठीक है, 68 डेरिवेशंस मान के चला, रियलिटी में 68 नहीं होगा क्योंकि इसके अंदर थोड़े कम हो जाएंगे, ये इसके अंदर कहाँ गए, कहाँ गए, कहाँ गए, इसमें थोड़े से कम हो जाएंगे, वो इंपॉर्टेंट में काउंटेड नहीं आता। अच्छा अब सुनिए यार, आपके पास ना 68 डेरिवेशन है चाटने के लिए आइसक्रीम की तरह, समय है आपके पास 60 दिन, लेकिन अगर आप आज से स्टार्ट नहीं करोगे तो ये आपको भयंकर दर्द देगा। आप सिंपली सोचिए बच्चा पार्टी कि मास्टर जो बोल रहा है यार बहुत ही सच में एकदम रियलिटी वाली बात बोल रहे हैं, तो बिल्कुल एकदम सत्य बात है, ट्रुथ है, यूनिवर्सल ट्रुथ है। अगर मैं 68 डेरिवेशंस को तोड़ दूं आज से ही, आज से ही, और जो मैंने आपको मेडिसिन बोला था चाणक्य नीति के अंदर कि रूटीन चेंज कर दो, एक घंटा पहले सो, अगर आप रात को 12 बजे सोते हो तो 11 बजे सो जाओ और सुबह जल्दी उठने की कोशिश करो, ठीक है। और डी सिक्स मतलब था डेली 6 आवर्स की स्टडी, और सोर्स ऑफ द स्टडी जो कि चाणक्य नीति है, आपके स्कूल के नोट्स है, टीचर के नोट्स है, ट्यूशन का नोट्स है, या जहां से भी आप पढ़ते हो वो सोर्स ऑफ स्टडी। तो डेली 6 आवर्स में कैसे अप्लाई करना है इस 68 डेरिवेशन को। तो डेली 6 आवर्स में मैंने 6 घंटे बोले थे, 2 घंटे physics को देना है, 2 घंटे केमिस्ट्री को देना है, 2 घंटे मैथ्स को देना है। ऑलराइट, अब जो 2 घंटे physics को देना है वो मैं आपको बताता हूँ कि उसको किस तरह से आप लीजिए। 2 घंटे को तोड़ दीजिए, 1 घंटा प्लस 1 घंटा, राइट। 1 घंटा पहले आपको करना है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन।
फिर से मैं रिपीट करता हूँ, एक घंटे के अंदर आपको करना है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन का सॉल्यूशन, पूरा का पूरा नहीं, उसका सिर्फ 35 मार्क्स। मैं लिख भी देता हूं कितना, ओनली 35 मार्क्स प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन, 35 मार्क्स, और वो 100% आपको बोल रहा हूं एक घंटे के अंदर हो ही जाएगा। आपके पास सॉल्यूशन होगा, है ना, नेट से डाउनलोड कर लीजिए और क्वेश्चन देखिए, देखिए उसको याद करिए, याद करिए, याद करने वाली चीज़ को याद करना, डेरिवेशन को लिखना, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आप physics के डेरिवेशन को सिर्फ देखेंगे तो काम नहीं चलेगा, लिखना है। मैंने चाणक्य टाइम टेबल के अंदर भी बताया था यार, आपके सामने जो मास्टर खड़ा है इसने अपने टाइम में 75 से ज़्यादा, 70 से ज़्यादा रफ भर दिए थे डेरिवेशन का, चार्ट गया था पूरा यार। तो कुछ नहीं है बच्चा लोग, आप भी कर सकते हो, आराम से कर सकते हो। तो एक घंटे के अंदर 35 मार्क्स का क्वेश्चन, चलो 35 अगर नहीं भी होता है तो भी आप आराम से अगर 70 को तोड़ दीजिए, 25 मार्क्स कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। एक घंटे आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन करना है, प्लस एक घंटा आपको करना है डेरिवेशन, और वो भी मात्र दो डेरिवेशन। दो डेरिवेशन कौन से डेरिवेशन होने चाहिए? चाणक्य नीति वीडियो लेक्चर्स के लिए लीजिए, या जो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बताया वो। आ रही मेरी बात समझ में? मतलब जो बच्चा चाणक्य नीति को फॉलो कर रहा है तो उसके लिए तो बहुत ही बेस्ट है, जो अब जो नहीं कर रहे हैं वो भी कर ही लो, तभी तो देख रहे हो ना, ठीक है। हाँ, तो दो डेरिवेशन आप करिए। अच्छा, ये दो डेरिवेशन किस तरह से करना है? जैसे मान लीजिए मैं एग्जांपल के तौर पे आपको बोलूँ, चलो हम चैप्टर वन के अंदर गॉस लॉ पढ़ रहे थे और उसके अंदर आ गया कि इनफाइनाइट लेंथ ऑफ वायर की वजह से हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है और हमें निकालना है कि एक इनफाइनाइट शीट है उसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है। तो मैं सच बताऊँ तो जिस तरह से मैंने पढ़ा है ना बच्चा, गारंटी के साथ आपको मात्र दस मिनट लगेगा समझने में, दस मिनट लगेगा। वीडियो अगर आप खोल के देखेंगे तो चाणक्य नीति का पार्ट वन दस मिनट लगेगा, उसको देख लीजिए और देखने के बाद वीडियो रोक करके या बैठ जाइए शांति से और फिर उसको लिखिए। ईमानदारी से बताऊं आधे घंटे का काम है, फिर भी मैंने एक घंटा इसको दिया है, क्योंकि पहली बार जो पढ़ेगा शायद उसने अभी तक कुछ पढ़ाई नहीं की होगी, वो पहली बार देखेगा तो मे बी उसको ज़्यादा समय लग सकता है। तो वो एक घंटे के अंदर बच्चा आप वो दो डेरिवेशन रगड़ नहीं सकते क्या? अरे आराम से कर सकते हो यार, बस मन में चाहत और विश्वास होनी चाहिए। अब आप सोचिए कि अगर आप रोज दो डेरिवेशन करते हैं आज से ही, तो ये दो डेरिवेशन और टोटल आपके पास कितना है, 68 डेरिवेशन, कितने दिन में खत्म हो जाएगा? अब आप खुद ही आइडिया लगा लीजिए, बहुत पहले ही खत्म हो जाएगा सब कुछ। अगर आप रोज के दो डेरिवेशन करते हैं तो 30 दिन में कितना हो गया, 60 डेरिवेशन, बाकी बचे 34 दिन, और भी ज्यादा आपके पास समय बच गया। समय तो आपके पास 68 है, सॉरी 60 डेज है, और डेरिवेशन कितने हैं, ओनली 68 है। रोज के भी अगर आप दो डेरिवेशन करते हो यार तो 30 दूनी 60, 30 दिन के अंदर ही आपकी physics 90% कवर हो जाएगी। Can you believe this? 101% you have to believe this बच्चा पार्टी, क्योंकि यही एक तरीका है स्कोर अच्छा करने का।
And trust me, if you are following चाणक्य नीति और अगर आपको सच में अपने SSP पर भरोसा है, ये आप करना आज से स्टार्ट कर दीजिए। मैं गारंटी लेता हूं आपके अच्छे मार्क्स आने के 101%। बस आज से आपको शुरुआत करना होगा। अगर सो रहे थे अब तक तो जाग जाइए और R D six S medicine खाना स्टार्ट कर दीजिए। अपना रूटीन चेंज करिए, एक घंटा पहले सोइए, एक घंटा थोड़ा जल्दी उठिए। सुबह में सबसे पहले, सबसे पहले दो घंटा समय दे दीजिए मैथ्स को, क्योंकि सुबह में जब एक बार वो सॉल्यूशन होने लग जाता है तो वो फिर आपको आनंद दे देगा कि हाँ यार पढ़ाई होगी। उसके बाद स्कूल जाना है तो स्कूल चले जाइए। फिर दो घंटे आपको दोपहर में मिलेंगे, केमिस्ट्री दे दीजिए। और सबसे खूबसूरत और सबसे हसीन पल होता है रात का। वैसे भी physics बहुत प्यारा सब्जेक्ट है, तो उसे रात को लेकर के बैठिए आठ से दस के बीच में। मैंने देखिए छः घंटे ही बोले हैं, बट ईमानदारी से बोलूं, अगर आप चाहो ना बच्चा पार्टी तो आपके पास छः घंटे से ज़्यादा समय है। ये मैंने चाणक्य टाइम टेबल के अंदर समझाया था। अगर आप सच में अपने लाइफ में कुछ करना चाहते हो, कुछ बनना चाहते हो ना, तो समय को यूटिलाइज करना सीखिए। आपका ये जो समय है बहुत ही कीमती है, एक एक मिनट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। एक मिनट में बहुत सारी चीज़ें हो सकती है। तो समय को यूटिलाइज करें, उसे बर्बाद ना करें। जो समय बचा है उसको यूटिलाइज करिए और फिर इन चीज़ों को फॉलो करिए। डेली आपको दो डेरिवेशन करने हैं और बाकी के बचे हुए एक घंटे के अंदर आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व करना है। इस हिसाब से अगर मैं काउंट करूं तो तीन दिन के अंदर मेरा एक क्वेश्चन पेपर प्रीवियस ईयर का पूरा हो जाएगा, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा, फिर ऐसे आप आराम से 60 डेज के अंदर बच्चा पार्टी बड़े आराम से आप कम से कम 10 क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर लोगे। यार इससे बड़ा और क्या चाहिए? इसके अलावा तो और कोई कुछ टॉपर्स भी जो होते हैं ना, वो भी यही शेड्यूल अपनाते हैं। प्रीवियस ईयर के टॉपर्स के जो होते हैं ना, आप उनका कभी इंटरव्यू देखिएगा, वो भी यही करते हैं, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर। ये अगर आपने ढंग से कर लिया तो हंड्रेड एंड वन परसेंट दुनिया की कोई भी ताकत आपको रोक नहीं सकती है। तो बस मैं यही कहना चाहूंगा कि ये इस चैप्टर के इतने physics, physics के अंदर बस इतना ही है। आपको दिखाई दे रहा है 68 ओनली डेरिवेशंस है। ये 68 डेरिवेशंस के लिए आपको डेली 6 आवर्स में एक घंटे में आपको 35 मार्क्स या 25 मार्क्स का पेपर करना है और बाकी बचे हुए एक घंटे में दो डेरिवेशन उठा लो डेली, बच्चा पार्टी डेली उठा लीजिए। दुनिया की कोई भी ताकत यार आपको पीछे नहीं कर सकती। It's my challenge, it's my guarantee, all right. और साथ ही साथ अगर आपको इसी तरह की सब कुछ सैंपल पेपर्स, फिर डाउट क्लियरिंग सेशन एक दो और स्ट्रैटेजी और पूरा का पूरा वीडियो लेक्चर्स चाहिए, कंप्लीट पैकेज चाहिए, तो आप लोगों के लिए ये एडवांस चाणक्य नीति कोर्स मैंने बनाया है। ओनली ट्रिपल नाइन बच्चा पार्टी, बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है, छोटा सा अमाउंट है, ट्रिपल नाइन आप आराम से पे कर सकते हैं और आप चाहें तो आप ये कोर्स ले सकते हैं। बाकी आपको अगर अपने SSP पर भरोसा है तो आप यूट्यूब पे वीडियोस देख करके भी आराम से अच्छे मार्क्स ला सकते हो। मैं ऐसा नहीं कह रहा कि आपको ये लेना ही है, नहीं, बट इसके अंदर थोड़े से, थोड़े से एक्स्ट्रा वीडियो लेक्चर्स हैं और सैम्पल पेपर्स हैं, सॉल्यूशन है और कुछ लाइव सेशन है मेरे साथ, तो वो ट्रिपल नाइन पे करते ही आपको ये मिल जाएगा, राइट। बाकी आप इसे फॉलो करना स्टार्ट कर दीजिए। हमारा जो नेक्स्ट वीडियो होगा, नेक्स्ट वीडियो होगा मैग्नेटिज्म एंड मैटर का। एंड ट्रस्ट मी बच्चा पार्टी, आपका सिलेबस बहुत जल्दी हम खत्म करेंगे, रिवीजन, और हम लोग मिल करके एग्जाम में भौका लगाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, टिल then उससे पहले कुछ कहना चाहेंगे, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, मुस्कुराहट के साथ physics पढ़ते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Till then do whatever you want to do man, but don't trouble your mom बच्चा पार्टी। Take care, bye bye.